झारखंड में चुनावी ऐलान के साथ ही प्रशासनिक अमला और चुनाव को लेकर सियासी दल अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे हुए हैं, जहां अलग अलग बैठकें हो रही है अलग अलग खेमों में, उससे जुड़ी जानकारी आपको देंगे। लेकिन पहले बात कर लेते हैं प्रशासन की तैयारी की और क्या नियम कानून है जिसका प्रत्याशियों को पालन करना सुनिश्चित करना होगा ताकि उनकी सदस्यता पर कोई आंच न आए, उनके निर्वाचन संबंधी प्रक्रिया में कोई व्यवधान न हो। इसको लेकर सीईसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है। झारखंड मुख्य चुनाव अधिकारी के रवि कुमार ने क्या कुछ उन्होंने जानकारी साझा की है, सुनिए एक बार।
कमीशन के द्वारा वो सुविधा पोर्टल का माध्यम से ऑनलाइन में नॉमिनेशन देने के लिए प्रावधान दिया हुआ है। उसका अनुसार वो पोर्टल का खोल के उसका अपने अपने नाम अपने नॉमिनेशन फाइल कर सकते हैं। नॉर्मली उनका चार तक कापी तक देने के लिए प्रोविज़न है, वहाँ पर भी वो चार कापी देने के लिए प्रोविज़न उसको नॉमिनेशन दे के फिर उसके बाद उनका वो फीस और भी नाम ऑनलाइन में सबमिट करा सकते हैं। अभी इसी बार वो प्रोविज़न दिया हुआ, वो कल नॉमिनेशन शुरू हो रही है फोर्टी थ्री असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में, वहाँ पर ये सुविधा रहेगी।
तो प्रशासनिक अमला तैयारियों में जोर शोर से जुटा हुआ है, तो दूसरी ओर कांग्रेसी खेमा भी पार्टी प्रत्याशियों के नाम फाइनल करने को लेकर कौन-कौन सी उसकी मजबूत सीट है, कितनी दावेदारी होगी सहयोगियों के साथ जब बैठक की जाएगी, ये सब बातें फाइनल की जाएगी। झारखंड चुनाव प्रभारी गुलाम अहमद मीर की अध्यक्षता में कांग्रेस की बैठक बुलाई गई है। इस बैठक में सारे फैसले लिए जाएंगे। इस बीच अगर एनडीए खेमे की बात करें तो वहां सहयोगियों के बीच तालमेल का शायद कुछ अभाव दिख रहा है, क्योंकि एक सीट बीजेपी और आजसू के बीच हम बात करें, उसकी तस्वीरें भी दिखाते हैं कि किस तरह से आजसू खेमा बीजेपी के खाते में सीट जाने की चर्चा को लेकर थोड़ा नाराज दिख रहा है और इसको लेकर विरोध प्रदर्शन भी शुरू हो गया है। ये ईचागढ़ विधानसभा की सीट है जो बीजेपी की पारंपरिक सीट है, इसे आजसू को दिए जाने की चर्चा को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं और नेताओं में थोड़ी नाराजगी देखने को मिली है। तो दावेदारी चल रही है, अलग-अलग खेमों में बैठकों का दौर चल रहा है। दिल्ली से लेकर रांची तक बैठकों का ये सिलसिला लगातार चल रहा है। हम सीधे रांची का रुख करेंगे, सहयोगी संतोष हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे जानते हैं। फिलहाल सियासी तैयारियों को लेकर बात कर लेते हैं, लेकिन संतोष, बैठकों का दौर चल रहा है दिल्ली से लेकर रांची तक, गठबंधन की साझा बैठक, अलग-अलग दलों की बैठक लगातार चल रही है, क्या अपडेट है सीट शेयरिंग को लेकर?
देखिए, लगातार जिस तरह से NDA की बात कर ले कि जिस तरह से NDA ने दो दिन पूर्व प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में बैठक किया दिल्ली में और उसके बाद इस बैठक में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनकी अध्यक्षता में जो बीजेपी के चाणक्य माने जाने वाले अमित शाह भी इस बैठक में उपस्थित थे और जो स्थिति है कि जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, झारखंड के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, दीपक प्रकाश, आदित्य साहू, कई झारखंड के बड़े नेता उपस्थित थे। लेकिन जो स्थिति मंथन चला, घंटों मंथन, जो बाबूलाल मरांडी हैं, जो झारखंड के चुनाव प्रभारी है, केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, हेमंता बिस्वा शर्मा भी बैठक में उपस्थित थे। लगभग तीन प्रत्याशियों के नाम पर इन्होंने प्रत्याशियों की सूची बनाकर केंद्रीय समिति को सौंप दिया। जिस तरह से हेमंता बिस्वा शर्मा मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा था कि हम लोग हर विधानसभा, इक्यासी विधानसभा में तीन तीन प्रत्याशियों को नाम की सूची बनाकर केंद्रीय समिति को सौंप दिए, क्योंकि हरियाणा और झारखंड में और हरियाणा और जम्मू कश्मीर में चुनाव का रिजल्ट था, इसलिए केंद्रीय समिति का बैठक नहीं हो रहा था और बैठक करने के बाद यह केंद्रीय समिति एक दो दिन में निर्णय ले लेगा। लेकिन जो स्थिति है वही स्थिति इंडिया गठबंधन का भी है, क्योंकि दिल्ली से लेकर रांची तक बैठकों का दौर चल रहा है। आज कांग्रेस प्रभारी जो चुनाव प्रभारी हैं, झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर, वो और रांची पहुंचे हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि कल राहुल गांधी आ रहे हैं रांची और उसके बाद लगातार जिस तरह से बैठकों का दौर है, कल हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री के आवास पर इंडिया गठबंधन के बैठक बुलाया गया है, उसमें महागठबंधन के नेता रहेंगे, आरजेडी के नेता रहेंगे, कई घटक दल के जो महागठबंधन के हिस्सा है उस बैठक में शामिल होंगे। तो सीटों के शेयरिंग को लेकर जिस तरह से बैठक का दौर और दिल्ली से रांची का दौड़ लग रहा है, अभी दोनों पार्टी दौड़ लगा रही है, लेकिन किसी पार्टी में सीटों की सूची का प्रकाशन अभी तक नहीं हुआ है। अब देखना होगा कि देर शाम तक जिस तरह से हेमंता बिस्वा शर्मा ने बयान दिया था कि 24 से 48 घंटा में हम सूची जारी कर देंगे, लेकिन 24 घंटा तो बीत गया, 48 घंटा बीतने वाला है, लेकिन अभी तक प्रथम सूची इन एनडी गठबंधन इन बीजेपी का प्रथम सूची जारी नहीं हुआ। लेकिन इंडिया गठबंधन कल हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में बैठक बुलाई है, क्योंकि जिस तरह से जेएमएम का बार बार कहना है कि हम बड़े भाई की भूमिका में 45 से 46 सीट पर लड़ेंगे, वही कांग्रेस 31 से 33 सीट पर और आरजेडी 7 सीट पर, उसमें माले भी शामिल रहेगा। तो अब देखना होगा कि किस तरह से आपसी तालमेल दोनों गठबंधनों, चाहे NDA की बात करें चाहे महागठबंधन की, अब बैठकों का दौर जारी है और मंथन का दौर जारी है। जिस तरह से इसी बीच में ईचागढ़ में जिस तरह से विरोध का सामना करना पड़ा और जिस तरह से ईचागढ़ के लोग का मांग है कि हमेशा बीजेपी का सीट रहा है और उस तरह आंसू को सीट दिया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उसका भी विरोध का सामना बीजेपी को करना पड़ा। कैसे मान मनोबल के बाद आदित्य साहू वहां के लोगों को शांत किया और इसकी सूचना केंद्रीय कमेटी, केंद्रीय चुनाव समिति को भेजा जाएगा, ऐसी बात कर कर उनको मनाकर यहाँ से भेजा गया। जी।
चलिए, प्रशासनिक तैयारियों को लेकर के रवि कुमार ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है। कुछ गाइडलाइंस जिनका तमाम दलों और प्रत्याशियों का पालन करना जरूरी होगा, उसके बारे में भी जानकारी दी है। एक महत्वपूर्ण है कि 40 लाख से अधिक खर्च नहीं किया जा सकेगा। और क्या कुछ खास गाइडलाइंस है प्रत्याशियों के लिए इस बार, और क्या नया होने वाला है इस चुनाव में?
देखिए, सबसे बड़ा बात है कि इस बार जो झारखंड का सबसे नया चुनाव की अच्छी पहल है, क्योंकि इस बार जो चुनाव की प्रक्रिया है, जो नॉमिनेशन फॉर्म है, बिल्कुल ऑनलाइन भरा जाएगा। जिस तरह से के रवि कुमार ने, के रवि कुमार सर ने kashish news से बात करने में उन्होंने कहा कि जिस तरह से हमेशा ऑफलाइन फॉर्म भरा, भरा जाएगा, लेकिन ऑनलाइन की प्रक्रिया इस साल झारखंड में शुरुआत की गई है, उसकी पहल की गई है। तो आप ऑनलाइन भी फॉर्म भर सकते हैं और चार सेट में ऑफलाइन फॉर्म जमा कर सकते हैं। और जा बात करें कि कल से 43 विधानसभा में नॉमिनेशन फॉर्म, फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। और जिस तरह से गाइडलाइन की बात करें तो जो एस सी एस टी उम्मीदवार होंगे उनको पाँच हज़ार रुपया जमा करना पड़ेगा और जो ओबीसी और जनरल होंगे उन्हें दस हज़ार रुपया जमा करना पड़ेगा। बात करें सुरक्षा की बात करें तो जिस तरह से लगातार सुरक्षा को लेकर पूरा ख्याल रखा जा रहा है और उस आ, उन्होंने कई गाइडलाइन दिया। जिस तरह से उम्मीदवार जब नॉमिनेशन भरने एआरओ या आरओ के कक्ष में जाएंगे तो आ, केवल पांच ही उम्मीदवार अंदर प्रवेश उम्मीदवार के साथ व्यक्ति जाएंगे, एक जो प्रस्तावक होंगे वो साथ में जाएंगे और साथ में 26 ए जो फॉर्म है उनको भरना अनिवार्य है। कोई फॉर्म आप ध्यान से भरे, ऐसा ना कि आपका जो कल से नॉमिनेशन 25 तक नामांकन प्रक्रिया किया जाएगा, 28 को स्क्रूटनी किया जाएगा और 30 तारीख को 30 अक्टूबर को विड्रावल नाम करने का वापसी का डेट रहेगा। तो कई प्रक्रिया के तहत जो पुरानी प्रक्रिया है उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। नए प्रक्रिया की बात करें तो झारखंड में एक अच्छी चुनाव आयोग का पहल शुरू हुआ है कि अब ऑनलाइन आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन भी भरना अनिवार्य हो। बात करें जिस तरह से शांति व्यवस्था बनाने को बनाने को लेकर जिस तरह से लगातार निर्वाचन आयोग के द्वारा बैठक की गई है, उसमें कई अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि आप गाड़ी में तीन गाड़ी से ही जो नॉमिनेशन सेंटर है तीन गाड़ी से ही आप आ सकते हैं और तीन व्हीकल यूज कर सकते हैं। तो एक चीज आंकड़ा आपको
चलिए, वो जो होता है नॉमिनेशन के दौरान शक्ति प्रदर्शन, वो नहीं करना है और कानून नियम का पालन करते हुए नॉमिनेशन की प्रक्रिया पूरी करनी है। डिजिटल जमाना है तो इस प्रक्रिया को भी डिजिटलाइज करने का प्रयास झारखंड से शुरू किया जा रहा है। इसका परिणाम भी होगा, हालांकि ऑफलाइन मोड में भी नामांकन के फॉर्म लिए जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद संतोष इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। तो एक ओर निर्वाचन आयोग तैयारियों में जोर शोर से जुटा हुआ है, तो दूसरी ओर सियासी दल भी अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं। किस सीट पर मजबूत दावेदारी होगी, किस सीट पर कौन सा प्रत्याशी सबसे मजबूत होगा, ये मंथन चल रहा है। अपडेट आप तक पहुंचाते रहेंगे।